Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका 21 है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 जो कि आपका केमिस्ट्री का पोर्शन है और आपका bsc 2nd semester के लिए, ठीक है। तो इससे पहले हमने 20 तक, ठीक है, 20 तक हमने एक एक करके डिस्कस कर लिया। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 21 की, ठीक है। तो इसमें हम जानेंगे कि आपका न्यूक्लिक अम्लों के घटकों का संक्षिप्त वर्णन करना है, ठीक है। जो न्यूक्लिक एसिड होते हैं आपके, उनके घटकों का संक्षिप्त वर्णन, मतलब कि न्यूक्लिक अम्ल आपके किस किस से मिलकर बने होते हैं या इसमें आपके कौन कौन से जो है पदार्थ पाए जाते हैं, ठीक है, ये हमने हमने पढ़ना है, ठीक है। तो न्यूक्लिक अम्ल के घटकों का संक्षिप्त वर्णन, ठीक। न्यूक्लिक एसिड, इससे पहले हमने पढ़ा था कि आपका जो न्यूक्लिक एसिड होता है वो मोस्टली आपका न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड, ठीक है, इनसे ही मिलकर बना होता है, ठीक है। किससे? न्यूक्लियोसाइड और आपका न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। ये दोनों क्या है? न्यूक्लियस अम्ल के बेस हैं या आधार हम इन्हें कह सकते हैं, ठीक है। तो न्यूक्लियस अम्ल आपका इन्हीं दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, ठीक है, न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। <clears throat> तो न्यूक्लियोसाइड की अगर हम बात करें, ठीक है, किसकी? न्यूक्लियोसाइड की, तो इसमें आपका एक तो नाइट्रोजनस बेस होता है, ठीक है, क्या होता है? नाइट्रोजनस बेस, ठीक है, जिन्हें हम नाइट्रोजन क्षारक कहते हैं, ठीक है। जैसे आपका एडेनिन हो गया, ग्वानिन हो गया, पिरिमिडिन हो गया, थाइमिन हो गया, साइटोसिन हो गया, प्लस आपका क्या होता है इसमें? शुगर होता है, ठीक है, क्या होता है आपका? शुगर होता है, ठीक है। तो ये क्या होता है आपका? न्यूक्लियोसाइड होता है। क्या होता है? न्यूक्लियोसाइड। अब अगर हम बात करें न्यूक्लियोटाइड की, तो न्यूक्लियोटाइड में आपका क्या होता है? न्यूक्लियोटाइड जो होता है वो बना होता है आपका न्यूक्लियोसाइड, न्यूक्लियो न्यूक्लियोसाइड प्लस आपका फास्फेट ग्रुप, फास्फेट ग्रुप, ठीक है। तो इन चीजों से क्या बना होता है आपका न्यूक्लियोसाइड, यो, ठीक है, न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड, ये दोनों क्या है आपके न्यूक्लिक एसिड की, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड की जो है आधारभूत इकाई है, ठीक है, या हम कह सकते हैं कि जो आपका न्यूक्लिक एसिड होता है वो इन्हीं चीज़ों से मिलकर बना होता है, ठीक है। तो क्या होता है आपका, एक तो आपका न्यूक्लियोसाइड होता है, ठीक है, क्या होता है? न्यूक्लियोसाइड होता है, ठीक है, और आपका शुगर्स होते हैं इसमें, और क्या होता है आपका जो बेस होते हैं, ठीक है। ये तो तीन चार जो है कंपोनेंट इसमें पाए जाते हैं, सभी को हम एक एक करके पढ़ेंगे, ठीक है। तो जो ये न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड, ठीक है, ये दोनों आपको याद रखना है। न्यूक्लियोसाइड में क्या होता है आपका नाइट्रोजनस बेस, जहां पर आपका एडेनिन हो सकता है, ग्वानिन हो सकता है, साइटोसिन हो सकता है, थाइमिन हो सकता है, और, और आपका क्या होता है? यूरेसिल होता है, ठीक है, जो हम जानते हैं कि आरएनए में आपका थाइमिन की जगह पर आ जाता है। तो और न्यूक्लियोटाइड की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है आपका न्यूक्लियोसाइड प्लस क्या होगा? फास्फेट ग्रुप। तो न्यूक्लियोसाइड में क्या क्या रहता है आपका? न्यूक्लियोसाइड में आपका नाइट्रोजनस बेस रहता है, नाइट्रोजनस बेस प्लस आपका शुगर।
तो हम कह सकते हैं कि ये तीन चीज़ें जो है इसमें हो जाएंगे। कितनी चीज़ें हो जाएंगे? तीन चीज़ें। एक तो क्या होगा आपका नाइट्रोजनस बेस होगा, शुगर होगा और क्या होगा आपका फास्फेट ग्रुप होगा, ठीक है। तो तीन चीज़ें जो है मिलकर क्या बनाएंगी आपका अमीनो न्यूक्लिक अम्ल, ठीक है, क्या न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, not amino acid. तो हम इनकी बात करते हैं, चर्चा करते हैं कि जो आपका न्यूक्लिक एसिड है उनमें कौन कौन से घटक जो है पाए जाते हैं, न्यूक्लिक अम्लों के घटक, ठीक है, components ऑफ न्यूक्लिक एसिड। तो इसकी अगर हम बात करें तो कह रहा है तीन होते हैं। कितने होते हैं न्यूक्लिक एसिड के कंपोनेंट या संगठन कितने होते हैं, घटक किस कितने होते हैं? तीन होते हैं, ठीक है, अभी हमने देखा था। एक क्या होता है आपका नाइट्रोजनस बेस होता है, ठीक है, नंबर एक लिख लो फास्फोरिक अम्ल, ठीक है, फास्फोरिक अम्ल। दूसरा होता है आपका पेंटोज शर्कराएं, ठीक है, क्या होता है पेंटोज शर्कराएं जो निम्न दो होती है। दो कौन कौन सी होती है? एक तो आपकी राइबोज होता है, दूसरा कौन सा होता है आपका डीऑक्सीराइबोज, ठीक है। एक आपका क्या होता है राइबोज और दूसरा कौन सा होता है आपका डीऑक्सीराइबोज, ठीक है, डीऑक्सीराइबोज। ये जो डी आपका लगा ये दर्शाता है कि इसकी जो स्ट्रक्चर है वो कैसी है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी, डेक्स्ट्रो रोटेटरी, ठीक है, यानी कि इसका जो घूर्णन है वो कैसा है, दक्षिणावर्त है, ठीक है, इसका जो घूर्णन है वो कैसा है, दक्षिणावर्त है, ठीक है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी, ठीक। तो ये डी लगा हुआ है, तो ये कैसा हो जाएगा आपका डी राइबोज, ठीक है। वैसे क्या है आपका राइबोज शुगर है, कैसा है राइबोज शुगर है, लेकिन इस, इसका घूर्णन कैसा है दक्षिणावर्त है, ठीक है, यानी कि डेक्स्ट्रो रोटेटरी, इसलिए इसमें आगे डी लगा दिया, ठीक है। बाकी क्या है आपका ribose means first carbon, second carbon, third, fourth and fifth, ठीक है। तो इसमें पांच कार्बन होते हैं, ठीक है, पेंटोज शर्करा में। और क्या होगा आपका फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, सभी पे आपका O H O H group जो है लगा रहेगा, ठीक है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और आपका फोर्थ, फिफ्थ, ठीक है। तो सभी में क्या लगा रहा होगा आपका O H O H group लगा रहा होगा। लेकिन अगर हम डीऑक्सीराइबोज की बात करें, डीऑक्सी राइबोज शर्करा की बात करें, तो उसमें सेकंड कार्बन से आपका जो ऑक्सीजन होता है वो हट जाता है, ठीक है, डीऑक्सीजनेशन इसका हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से ऑक्सीजन आपका निकल जाता है, इसको हम कहते हैं टू डीऑक्सीराइबोज शर्करा, मतलब कि जो ऑक्सीजन है वो आपका दूसरे कार्बन से निकला है, ठीक है, इसलिए इसका पोजीशन भी दे दिए कि टू, जो आपका डीऑक्सी हुआ है वो कहाँ पर हुआ है, सेकंड कार्बन पे हुआ है, ठीक है, इसलिए नाम क्या हो जाएगा इसका टू डीऑक्सी राइबोज हो जाएगा, ठीक है। ओ नो, चलिए, तो ये दो तरह की आपकी क्या हो गई, फास्फोर शुगर हो गई, ठीक है, पेंटोज शर्कराएं। बस वही लिखा हुआ आपका ओ एच सी ब्रैकेट में क्या है सी एच ओ एच का whole thrice C H two O H, ठीक है, ये हो गया। बाकी क्या है O H C C H two और सी एच ओ एच का होल थ्राइज और आपका सी एच ओ एच है, ठीक है। तो यही जो है आपके दोनों इसमें लिखे हुए हैं।
नेक्स्ट कह रहा है राइबोज आरएनए में तथा two D oxy D ribose DNA में, ठीक है। क्या लिखा है, जो आपका राइबोज लिखा है वो किसमें होता है आपका आरएनए में, और टू डी ऑक्सी डी राइबोज किसमें होता है आपका डीएनए में होता है, ठीक है। तो इतना याद रहेगा ना, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो आपका राइबोज होता है वो आपका आरएनए में होता है। कहाँ होता है, राइबोज आरएनए में, और two D oxy ribose D ribose कहाँ होता है, टू डी ऑक्सी डी राइबोज आपका कहाँ पाया जाता है, डीएनए में होता है, ठीक है। इतना याद रहेगा। थर्ड आपका क्या है, अब तक हमने क्या पढ़ा था, अभी हमने पढ़ा था फास्फेट ग्रुप और हमने पढ़ा था शुगर, जो कि शुगर आपकी दो तरह की थी, ठीक है। अब हम बात करते हैं थर्ड पॉइंट, जो कि आपका कह रहा है न्यूक्लिक अम्लों में विद्यमान विषम चक्रीय क्षारक नहीं, यहाँ पर क्या है, क्षारक है, ठीक है। क्या होते हैं, विषम चक्रीय आपके क्षारक होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं आपके क्षारक, ठीक है, जिन्हें हम नाइट्रोजनस बेस कहते हैं, ठीक है। तो इनको हम जानेंगे कौन कौन से होते हैं। तो सबसे पहला आपका क्या होता है, विषम चक्रीय क्षारक क्या होगा, प्यूरीन क्षारक। क्या होगा, प्यूरीन क्षारक की बात करेंगे, ठीक है। तो प्यूरीन क्षारक में क्या है आपका, एडेनिन तथा ग्वानिन, ठीक है। तो क्षारक आपके मोस्टली दो तरह के होते हैं, एक आपका प्यूरीन होता है, दूसरा कैसा होता है आपका पिरिमिडीन, ठीक है। प्यूरीन में आपका क्या होता है, एडेनिन और ग्वानिन, जबकि आपके पिरिमिडीन में क्या होता है, साइटोसिन और थाइमिन, ठीक है, डीएनए के लिए। आरएनए की अगर हम बात करें तो पिरिमिडीन में आपका क्या हो जाता है, थाइमिन की जगह आपका यूरेसिल आ जाता है, ठीक है, बाकी सब में सेम रहता है, ठीक। तो चलिए चर्चा करते हैं कि आपका जो प्यूरीन क्षारक है, ठीक है, कौन सा प्यूरीन क्षारक है, जिसमें आपका क्या पाया जाता है, प्यूरीन क्षारक में आपका एडेनिन पाया जाता है और आपका ग्वानिन पाया जाता है, ठीक है। तो प्यूरीन की अगर हम बात करें तो ये क्या है आपका प्यूरीन का नाभिक है, ठीक है। तो इस तरह से आपने क्या बना लेना है, प्यूरीन बना लेना है, ठीक है, जिसमें आपको एक बेंजीन की तरह एक संरचना बनानी है इस तरह से, ठीक है। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन, ये आपको ध्यान रखना है कि जो नाइट्रोजन एटम लगा हुआ है वो कहाँ कहाँ कौन कौन सी पोजीशन पर लगा हुआ है, ठीक है, ये आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। संरचना आप बना लेना है, बन जाएगी, लेकिन आपका जो नाइट्रोजन एटम लगा हुआ है कौन कौन सी पोजीशन पर लगा हुआ है ये आपको इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। फर्स्ट कार्बन, सेकंड और आपका थर्ड, ये होगा फोर्थ, ये फिफ्थ और ये सिक्स, ठीक है। तो छः कार्बन की हमने एक रिंग बना ली है जिसमें आपके तीन नाइट्रोजन है, ठीक है, जिसमें आपके क्या है, तीन नाइट्रोजन है आपके कुछ इस तरह से, वन नाइट्रोजन, टू नाइट्रोजन और आपका एक यहाँ पर हो जाएगा थ्री, ठीक है। तो तीन नाइट्रोजन और सॉरी एक और है आपका चार नाइट्रोजन है, ठीक है। तो रिंग में याद रखना है कि रिंग में आपके कितने नाइट्रोजन है, दो, बाकी जो आपकी पांच का फाइव मेंबर रिंग होगी उसमें कितने होंगे आपके, दो होंगे, ठीक है। तो दो और दो कितने हो गए, चार, ठीक है। एक आपको सिक्स मेंबर रिंग बनानी है, ठीक है, और एक आपको इसी से क्या बनानी है, फाइव मेंबर रिंग, ठीक है, यानी कि छः एटम वाली रिंग और पांच एटम वाली रिंग। तो ये क्या हो जाएगा आपका प्यूरिन नाभिक हो जाएगा। तो इसमें अगर हम बात करें एडेनिन की, किसकी, एडेनिन की, तो, तो एडेनिन के आपका सिक्स अमाइनो प्यूरिन। क्या है? सिक्स अमाइनो प्यूरिन, मतलब कि जो आपका सिक्स पोजीशन पर है, क्या है, जो आपकी सिक्स पोजीशन पर है, इसमें क्या होगा आपका एन एच टू ग्रुप लगा होगा, ठीक है, अमाइनो ग्रुप लगा होगा, वही क्या हो जाएगा आपका एडेनिन, ठीक। तो बाकी तो आपका सेम रहना है, ठीक है, बाकी आपका क्या रहना है, सेम रहना है, किसकी तरह, प्यूरिन की तरह, ठीक है। एक आपको सिक्स मेंबर्ड रिंग बनानी है, ठीक है, कितनी, सिक्स मेंबर्ड रिंग, जिसमें आपका फर्स्ट और थर्ड पोजीशन पे क्या रहना है, नाइट्रोजन रहना है। एक आपको फिफ्थ फाइव मेंबर्ड रिंग बनानी है जिसमें आपका सेवन और नाइन पोजीशन पे क्या रहना है, नाइट्रोजन रहना है, ठीक है। तो इस तरह की जो संरचना प्राप्त होगी वो आपका क्या कहलाएगा, वो आपका कहलाएगा एडेनिन। क्या कहलाएगा आपका, एडेनिन, मीन्स आपका सिक्स अमाइनो प्यूरिन। क्या हो जाएगा, सिक्स अमाइनो प्यूरिन, यानी कि सिक्स कार्बन पर आपका एक अमाइनो ग्रुप लगा होगा, ठीक है, क्या लगा होगा, अमाइनो ग्रुप लगा होगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका एडेनिन। नेक्स्ट अगर हम बात करें ग्वानिन की, किसकी, ग्वानिन की, ठीक है, ये भी आपका क्या है, प्यूरिन क्षारक है। तो ग्वानिन की अगर हम बात करें तो ग्वानिन में क्या है, फाइव ऑक्सो, ठीक है, फाइव ऑक्सो मतलब कि इसमें क्या होगा, five oxo two amino purine, ठीक है, five oxo two amino purine, sorry five नहीं सिक्स ऑक्सो होगा, ठीक है, क्या होगा आपका सिक्स ऑक्सो, यानी कि सिक्स वाले कार्बन पे क्या होगा आपका ओ ग्रुप लगा होगा, ठीक है। इसे हम कीटो फॉर्म भी कहते हैं, क्या कहते हैं, कीटो फॉर्म भी कहते हैं, ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ। बाकी आपका क्या है, फर्स्ट पे आपका क्या है, एन एच लगा हुआ है, क्योंकि यहाँ का आपका एक बॉन्ड टूट गया, ब्रेक हो गया, ठीक है, और डबल बॉन्ड आपके किसके साथ में बन गए, ऑक्सीजन के साथ में, इसलिए यहाँ पर क्या आ गया आपका हाइड्रोजन आ गया। सेकंड वाले जो कार्बन पे लगा हुआ वो क्या लगा हुआ आपका एन एच टू, यानी कि अमाइनो ग्रुप लगा है, क्या लगा है, अमाइनो ग्रुप सेकंड कार्बन पे, इसलिए नाम क्या हो जाएगा six oxo two amino purine, ठीक है, six oxo two amino purine, ठीक। तो इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, ग्वानिन कहते हैं। क्या है आपका ये ग्वानिन का स्ट्रक्चर है, ठीक है। इसमें भी सेम आपका एक सिक्स मेंबर्ड रिंग बनेगी और एक आपकी फाइव मेंबर्ड रिंग बनेगी, ठीक है। जो आपका पोजीशन है नाइट्रोजन का वो आपका सेम रहना है, ठीक है, जैसा कि आपका एडेनिन में था, ठीक है। चेंजेस कहाँ पे हुआ है, सिक्स कार्बन पे, ठीक है, और सेकंड कार्बन पे, सिक्स और सेकंड कार्बन पे, ठीक। इससे हमने क्या बना लेना, ग्वानिन बना लेना। क्या बना लेना भाई, ग्वानिन। तो ग्वानिन कैसा बन जाएगा, ये आपका जो ऊपर था इसका क्या नाम, ऑक्सीजन जो लगा हुआ था आपका सिक्स वाले कार्बन पे, इसमें क्या हो गया, कीटो इनॉल टाउटोमरिज्म कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, tauto M E R I S M. इसमें क्या होता है, जो आपका प्रोटॉन होता है, ठीक है, जो आपका कीटो फॉर्म होता है, उसके पास वाले कार्बन पर या किसी एटम पर जो आपका प्रोटॉन हाइड्रोजन होता है वो क्या करता है, उस वाले ऑक्सीजन पर चला जाता है और यहाँ पर बॉन्ड टूट जाता है और इसके बीच में आपका एक बॉन्ड बन जाता है, ठीक है। यानी कि इस नाइट्रोजन से लगा हाइड्रोजन, ये वाला बॉन्ड आपका ब्रेक होगा, ठीक है, और ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो यहाँ पर एक नया बॉन्ड बन जाएगा और ये हाइड्रोजन कहाँ पहुँच जाएगा, ऑक्सीजन पे पहुँच जाएगा और ये फॉर्म बनेगी आपकी इनॉल फॉर्म। कौन सी फॉर्म बन जाएगी, इनॉल फॉर्म, ठीक है। तो सिक्स कार्बन पे अब क्या आ गया आपका ओ एच आ गया, ठीक है। तो ये कंडीशन आपकी क्या कहलाएगी, ये जो स्ट्रक्चर होगा आपका किसका होगा, ग्वानिन का होगा, बाकी आपका सेम रहना है। सिक्स मेंबर्ड रिंग बनानी है, फाइव मेंबर्ड रिंग बनानी है। सिक्स मेंबर्ड रिंग में आपको फर्स्ट और सेकंड और थर्ड, ठीक है, फर्स्ट और थर्ड कार्बन पे आपका नाइट्रोजन पहले से लगा रहता है, लेकिन जब आपका ग्वानिन लिखना है तो यहाँ पर सेकंड कार्बन पे क्या लग जाएगा, आपका अमाइनो ग्रुप लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्या बन जाएगा, ग्वानिन बन जाएगा, ओके, ठीक है, क्लियर। आगे अगर हम बात करें सेकंड, दूसरा क्या होता है आपका पिरिमिडीन क्षारक। क्या होता है आपका पिरिमिडीन क्षारक, ठीक है। तो पिरिमिडीन क्षारक में हम जानते हैं आपका क्या होता है, यूरेसिल होता है, थायमिन होता है और आपका साइटोसिन होता है, ठीक है। यूरेसिल, थायमिन और साइटोसिन ये आपके किस में होते हैं, पिरिमिडीन क्षारक में होते हैं, ठीक है। तो पिरिमिडीन क्षारक की हम बात करेंगे यूरेसिल, थायमिन और साइटोसिन, ठीक है। तो यूरेसिल और साइटोसिन और आपका थायमिन ये आपका डीएनए के लिए होता है, ठीक है। किसके लिए होता है आपका, डीएनए के लिए। आरएनए की अगर हम बात करें तो आरएनए में क्या हो जाता है आपका, साइटोसिन और यूरेसिल, ठीक है, किसमें, आरएनए में, ठीक है, ठीक है। चलिए पिरिमिडीन नाभिक, ठीक है, ये आपका क्या है, पिरिमिडीन का नाभिक या न्यूक्लियस यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। क्या होगा, इसमें भी आपका सिक्स मेंबर्ड रिंग बनानी है, लेकिन केवल एक ही बनानी है, ठीक है, केवल सिक्स मेंबर्ड रिंग बनानी है आपको एक ही, ठीक है। तो उसमें क्या होगा आपका फर्स्ट और थर्ड कार्बन पे क्या लगेगा आपका नाइट्रोजन, ठीक है, फर्स्ट और थर्ड कार्बन पे क्या लगेगा नाइट्रोजन, बाकी आपको बैलेंसी डबल बॉन्ड से फिलफिल कर देनी है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, पिरिमिडीन का नाभिक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट यूरेसिल की अगर हम बात करें तो यूरेसिल में क्या है, इसमें भी आपने क्या करना है, सिक्स मेंबर ही रिंग बनानी है, ठीक है। कितने मेंबर भाई, ये आपकी क्या है, सिक्स मेंबर एक रिंग है, जिसमें आपका क्या है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है। फर्स्ट और थर्ड वाले पोजीशन पे क्या लगा हुआ है आपका, नाइट्रोजन लगा हुआ है, ठीक है। बाकी सेकंड और फोर्थ पोजीशन पे क्या लगा हुआ है आपका, ऑक्सीजन, ठीक है, या ऑक्सो ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, फोर सेकंड और फोर्थ पोजीशन पे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका यूरेसिल, नाम क्या हो जाएगा टू कामा फोर डाई ऑक्सो, एक तो टू पे लगा हुआ है ऑक्सो, एक कहाँ लगा हुआ है आपका फोर पे, तो टू कामा फोर डाई ऑक्सो, बाकी क्या हो जाएगा पिरिमिडीन, ठीक है, क्या हो जाएगा two comma four di oxo pyrimidine हो जाएगा। थायमीन की अगर हम बात करें तो इसमें भी आपको क्या करना है, सिक्स मेंबर रिंग बनानी है, ठीक है, क्या करना है, सिक्स मेंबर रिंग बनानी है, जो कि आपका यूरेसिल से बिल्कुल मिलता जुलता है। केवल आपकी कंडीशन कहाँ पर चेंज होगी, फिफ्थ वाले कार्बन पे आपको क्या लगा देना है, एक सी एच थ्री ग्रुप जो है लगा देना है, ठीक है। फिफ्थ कार्बन पे एक आपको सी एच थ्री या मेथेन ग्रुप आपको लगा देना है, आपका क्या बन जाएगा, यूरेसिल से थायमीन बन जाएगा, ठीक है। बाकी आपका सेम रहेगा two comma four di oxo five methyl, fifth वाले कार्बन पे हमने क्या लगा दिया, मिथाइल लगा दिया, तो क्या हो जाएगा फाइव मिथाइल, बाकी आपका क्या रहेगा, पिरिमिडीन रहेगा, ठीक है।
तो इस तरह से ये थायमिन बन गया आपका, ठीक है। नेक्स्ट आपका है साइटोसिन, ठीक है। क्या है आपका? साइटोसिन। इसमें आपका कुछ परिवर्तन हुआ है, लेकिन आपका जो रिंग है वो कैसी है, फाइव मेंबर्ड ही है, ठीक है। तो फर्स्ट पे भी आपका कार्बन रहेगा, सेकंड पे आपका ओ ऑक्सीजन लगा रहेगा यानी कि ऑक्सो ग्रुप है, थर्ड पे नाइट्रोजन, फोर्थ पे आपका, फोर्थ पे अब आपको ध्यान रखना है अमाइनो ग्रुप लग गया भाई, क्या लग गया, फोर्थ कार्बन पे आपका अमाइनो ग्रुप लग गया, बाकी आपका जो रिंग है वो सेम है, ठीक है, ऐसा है। तो क्या आ जाएगा टू ऑक्सो, यानी कि दूसरे कार्बन पे आपका ओ ग्रुप लगा हुआ है, तो टू ऑक्सो फोर अमाइनो, ठीक है। चौथे कार्बन पे आपका एन एच टू यानी कि अमाइनो ग्रुप लगा है, तो टू ऑक्सो फोर अमाइनो हो जाएगा। बाकी नाम क्या है इसका, पिरिमिडीन, ठीक है। तो ये सभी पिरिमिडीन क्षारक हैं। कैसे हैं भाई, सभी हमारे पिरिमिडीन क्षारक हैं। क्या है सभी हमारे पिरिमिडीन। ये क्या है, पिरिमिडीन का नाभिक है, ठीक है। क्या है, पिरिमिडीन का नाभिक, बस इसको आपको याद करना है, ठीक है। क्या करना है, इसको आपको याद करना है, इसी से सभी जनरेट हुए हैं, ठीक है। इसी से आपके तीनों यूरेसिल, थाइमिन और साइटोसिन तीनों आपके पिरिमिडीन नाभिक से ही बने हुए हैं, बस थोड़ा चेंजेस हुआ आपका, कहीं दूसरे कार्बन पे, चौथे कार्बन पे, कहीं आपका फिफ्थ और कहीं फोर्थ, ठीक है। तो ये देखना है कि कहीं आपका दूसरे कार्बन पे क्या लग रहा है, थर्ड कार्बन पे क्या है, फोर्थ कार्बन पे क्या है, फिफ्थ कार्बन पे क्या है, बस यही चेंजेस करने हैं। बाकी आपका क्या रहेगा, पूरा आपका जो स्ट्रक्चर सभी बनेंगे यूरेसिल, थाइमिन और साइटोसिन के किसके बेस पे बनेंगे, पिरिमिडीन के नाभिक के बेस पर बनेंगे, ठीक है। इसके आगे हम बात करें, कह रहा है पिरिमिडीन क्षारकों को उनके कीटो रूप जैसे आपका लैक्टम हो गया में प्रदर्शित किया गया है, किंतु ये इनॉल रूप में भी विद्यमान रह सकते हैं। किसमें, इनॉल रूप में भी विद्यमान रह सकते हैं। अभी हमने देखा था सिक्स पोजीशन पे क्या आया था आपका, ओ एच ग्रुप लगा हुआ था, ठीक है। तो कीटो इनॉल, ठीक है, किसमें रह सकते हैं, ये इनॉल रूप में भी विद्यमान रह सकते हैं, ठीक है। वैसे कह रहा है क्षारकों को उनके कीटो रूप में प्रदर्शित किया जाता है, लेकिन इनॉल फॉर्म में भी रह सकते हैं, ठीक है। वैसे हम किसमें प्रदर्शित करते हैं, कीटो में, ठीक है। एक हमने देखा था, उसके बाद इसको हमने क्या कर दिया था, इसमें टाउटोमर्जम हो गया था, मतलब पड़ोस वाला हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ में बाइंड हो गया था और बॉन्ड टूट के क्या हो गया था, इनके बीच में आपका बॉन्ड बन गया था, ठीक है। हाइड्रोजन यहाँ पर लगा हुआ था नाइट्रोजन के साथ में, वो कहाँ चला गया था, यहाँ ये बॉन्ड टूटा था, ये बॉन्ड ब्रेक हुआ था, ठीक है। तो एक नया बॉन्ड जो है यहाँ पर बन गया था, ठीक। ये बॉन्ड पहले नहीं था, ये बाद में बना, जब हाइड्रोजन का बॉन्ड टूटा ये बॉन्ड ब्रेक हुआ, तो आपका जाके इनके बीच में जो है बॉन्ड बनेगा, ठीक है। तो ये आपके वैसे तो कीटो रूप होते हैं, क्या होते हैं आपके वैसे तो कीटो, लेकिन ये एडजस्ट कर सकते हैं किसमें, इनॉल फॉर्म में भी ये आपके एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। ओके, जैसे यूरेसिल की अगर हम बात करें, कैसे यूरेसिल की, ये आपका क्या है, ये आपका कीटो फॉर्म है। क्या है आपका ये यूरेसिल आपका क्या है भाई, कीटो फॉर्म है। क्या है, कीटो फॉर्म है, जिसमें आपके दो कार्बन पर ऑक्सीजन ऑक्सीजन लगा हुआ है, ठीक है। Carbon double bond oxygen, carbon double bond oxygen, ठीक है, दो पोजीशन पर लगा हुआ है, फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ, यानी कि सेकंड और फोर्थ पोजीशन पर आपके दो ऑक्सो ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है। तो ये कैसा होगा आपका कीटो रूप हो जाएगा, कैसा हो जाएगा, ये आपका कीटो रूप हो जाएगा, ठीक है। कैसा है ये रूप आपका? कीटो, यहाँ पर भी ऑक्सो और यहाँ पर भी ऑक्सो। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इसी को हमने क्या कर दिया, इसी में आपका टाउटोमर्जम हो गया। क्या हो गया है? टाउटोमर्जम, यानी कि कीटो फॉर्म अब आपका इनॉल फॉर्म में चेंज हो गया, ठीक है। कीटो फॉर्म आपका इनॉल फॉर्म में चेंज हो गया, ठीक है। तो दो और चार पोजीशन पर आपका कीटो का क्या बन जाएगा? इनॉल, मतलब OH ग्रुप लग जाएगा आपके ऑक्सो ग्रुप के स्थान पे, ठीक है। तो ये बन जाएगा आपका यूरेसिल, ठीक है। तो मोस्टली होते क्या है, ये कीटो होते हैं लेकिन एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। इनॉल फॉर्म में भी ये आपके एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें थोड़ा सा और बचा हुआ है, ठीक है, देख लो ध्यान से। कह रहा है अमाइड समूह की अनुनाद ऊर्जा एरोमेटिक रिंग की अनुनाद ऊर्जा से अधिक होती है। जो आपका अमाइड ग्रुप होता है, कौन सा ग्रुप होता है आपका? अमाइड ग्रुप होता है, ठीक है। तो इसकी जो अनुनादी ऊर्जा होती है वो किससे होती है? एरोमेटिक रिंग से, ठीक है। जो आपकी एरोमेटिक रिंग लेते हैं इससे ज्यादा अनुनादी ऊर्जा किसकी होती है? अमाइड ग्रुप की होती है, ठीक है। कह रहा है इसलिए लैक्टम रूप जो आपका कीटो ग्रुप होता है अधिक स्थायी होता है। कैसा होगा अभी? जो आपका कीटो ग्रुप होगा वो कैसा होगा आपका? अधिक स्थायी हो जाएगा, ठीक है। और इसी प्रकार न्यूक्लिक अम्ल में पिरिमिडीन क्षारक कीटो के रूप में ही विद्यमान रहते हैं। किसमें? न्यूक्लिक अम्ल में जो आपके पिरिमिडीन क्षारक होते हैं, कौन से? पिरिमिडीन, ठीक है, प्यूरिन नहीं, पिरिमिडीन क्षारक होते हैं, वो आपके किस फॉर्म में रहते हैं? कीटो के रूप में रहते हैं, ठीक है। इस फॉर्म में जो है आपके पाए जाते हैं, ठीक। तो इस तरह से यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर 21 जो कि आपके न्यूक्लिक अम्लों के घटकों का संक्षिप्त वर्णन पूछ रहा था। हमने क्या क्या पढ़ा था भाई? न्यूक्लिक अम्ल में हमने पढ़ा था, एक तो आपका फास्फेट ग्रुप लगा रहता है, दूसरा क्या होता है आपका शुगर्स होते हैं जो कि आपके दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, डीऑक्सीराइबोज शुगर और आपका राइबोज शुगर। थर्ड हमने पढ़ा था इसमें क्षारक होते हैं, क्या होते हैं? क्षारक होते हैं, ठीक है। वो क्षारक आपके दो तरह के होते हैं, एक तो क्या होता है आपका प्यूरिन क्षारक होता है, क्या होता है? प्यूरिन। तो प्यूरिन क्षारक भी आपके दो तरह के होते हैं, कौन कौन से? ग्वानिन और एडेनिन, ठीक है, जी और ए। दूसरा हमने पढ़ा था pyrimidine, P R I M I D I N A, pyrimidine. तो ये भी आपके दो तरह के होते हैं, ठीक है, किसके लिए? इन केस ऑफ डीएनए की अगर हम बात करें, ठीक है, किसकी? डीएनए। तो डीएनए में ये क्या होता है आपका? एक तो साइटोसिन, दूसरा क्या रहता है? थाइमिन, ठीक है। तो बाकी ये डीएनए और आरएनए के लिए लगभग सेम होते हैं। कंडीशन क्या होती है कि जो आरएनए होता है उसमें आपका पिरिमिडीन की जगह पे क्या, पिरिमिडीन क्षारक में थाइमिन की जगह पे क्या आ जाता है? यूरेसिल आ जाता है, केवल इतना याद रखना है, ठीक है। तो इसमें हमने ये तीन जो आपके संगठन होते हैं, जो components आपके तीन मिले रहते हैं न्यूक्लिक एसिड में, उनको हमने जाना था, स्टडी किया था। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए thanks for watching and share the video. Okay, bye bye.